Hello, good morning, welcome to the coaching Abhishek coaching services YouTube channel. और आइए बात करते हैं इस video में loco pilot kaise bane, शुरू से लेकर ज्वाइनिंग तक पूरी प्रक्रिया हम आपको बताएंगे। इसमें एक बिल्कुल एक छोटी सी छोटी चीज़, आपको कौन से ट्रेड से आईटीआई करना होगा, पॉलिटेक्निक किए हैं, बीटेक किए हैं, वो सबसे क्या होगा, कितने एग्जाम होंगे, एग्जाम को कैसे पार करना, यानी कि आपको बिल्कुल शुरू से लेकर के आपका रेलवे में ज्वाइनिंग तक, training तक सब प्रक्रिया बता देंगे इस video में। पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा और इस video को लाइक करके आगे बढ़िए। हम लोग सबसे पहले हम टॉपिक जो कवर कर रहे हैं, सबसे पहले हम जो भी video अपलोड करते हैं, अभी अभी का जो सिचुएशन चल रहा है, बहुत सारे आपके whatsapp पे आ रहे होंगे मैसेजेस, पेपर का कटिंग, वो सब चीज़ें, तो उसके बारे में एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ। बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि रेलवे प्राइवेट हो रही है या फिर रेलवे प्राइवेट हो गई है, पढ़ने का क्या फ़ायदा, vacancy तो आएगी नहीं। तो ऐसा कोई बात नहीं, इस बारे में पूरी सच्चाई नहीं है। आइए इसमें हम तीन टॉपिक पर बात करते हैं। प्राइवेट सिर्फ कुछ ट्रेनें होंगी, सभी रूट पे कुछ ट्रेनें सिर्फ प्राइवेट होगी। स्पेशल रूट पे वीआईपी लोगों के लिए ट्रेन प्राइवेट होगी, मतलब जिसके पास ज़्यादा पैसा होगा वो प्लेन के किराए से भी ज़्यादा पैसा आपको ट्रेन में दे करके आप जा सकते हैं कहीं भी इंडिया में, तो उसके लिए कुछ ट्रेनें होगी। बाद बाकी ट्रेनें जो जैसा पहले चलता था वैसा ही ये चलती रहेगी, सब दिन के लिए चलती रहेगी। प्राइवेट ट्रेन के अंदर के स्टाफ यात्रियों की सुविधा के लिए होंगे। आप इस तरह की जो लड़कियां देख रहे हैं ये सब प्राइवेट लड़कियां हैं, मतलब कि प्राइवेट, प्राइवेट रूप से जो कंपनी जो ट्रेन चलाएगी उसके लिए, जो कि कुछ कंपनियों का जो एयरलाइंस जो कंपनी है, स्पाइस जेट, इस तरह की जो कंपनियां वो सब इसकी भर्ती के, जो कि air hostess, sorry air hostess होती है हवाई जहाज़ में, ट्रेन होस्टेस होती है ट्रेन में, तो इन लोगों को कहा जाता है ट्रेन होस्टेस, जो कि यात्रियों की सुविधा के लिए होते हैं। और किस मकसद से रखा गया है वो आपको पता है, मतलब यात्रियों की सुविधा के लिए, उसमें रहने खाने, मतलब जो भी तकलीफ होगी यात्रियों की ट्रेन के अंदर में, वो सब ये लड़कियां दूर कर देगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्राइवेट ट्रेन के अंदर के स्टाफ यात्रियों की सुविधा के लिए रहेंगे। गार्ड और loco pilot, ये जो प्राइवेट ट्रेन चलेगी उसका जो गार्ड और ड्राइवर होगा वो सरकारी होगा, वो कोई प्राइवेट कंपनियां अपने तरफ से गार्ड और ड्राइवर को नहीं रख सकती, ऐसा रूल नहीं है। तो आपके बिल्कुल जाहिर सी बात है कि अगर कोई प्राइवेट ट्रेन चलती भी है तो गार्ड और ड्राइवर जो भी होंगे वो सरकारी होंगे, और भी जो स्टाफ होंगे बाहर के वो सब के सब सरकारी होंगे। सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट जो स्टाफ होंगे वो ट्रेन के अंदर के जो कि यात्रियों की सुविधा के लिए होंगे, ट्रेन होस्टेस होंगे, वो सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट होगा, बाद बाकी सब कुछ पहले जैसा रहेगा। और एक चीज़ मैं आप लोगों की खुशी की बात है कि प्रत्येक साल जो है अस्सी हज़ार स्टाफ जो है रिटायर होते हैं। अठारह सौ तिरपन से भारतीय रेल चल रही है और इसमें प्रत्येक साल जो है अट्ठा मतलब अस्सी हज़ार से लेकर पचासी हज़ार नब्बे हज़ार जो कर्मचारी तो रिटायर होते हैं। अभी चौदह लाख कर्मचारी रेल में काम कर रहे हैं, तेरह से चौदह लाख, और जिसमें कितना कर्मचारी जब रिटायर होते हैं तो एक साल या फिर दो साल के अंतराल पे जब vacancy निकलती है तो इतना सीट खाली होता है। और उसके अलावा जब नई ट्रेनें चलती है उसके लिए भी और भी स्टाफ की ज़रूरत पड़ती है। तो इससे मतलब रेलवे में vacancy कभी भी कम नहीं होगी, कभी भी ख़त्म नहीं होगी, और एक नया स्टूडेंट के लिए बिल्कुल मौका रहेगा हमेशा के लिए। आपको समझ गए होंगे आपको पढ़ के क्या फ़ायदा मिलने वाला है रेलवे के लिए। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक कवर करते हैं।
अगला टॉपिक ये है कौन बन सकता है loco pilot और कौन नहीं। जल्दी जल्दी हम इस टॉपिक को ख़त्म करते हैं। देखिए एज लिमिट, सबसे पहले है एज लिमिट। तो एज लिमिट में कुछ इस तरह से है, 18 साल से लेकर 18 साल से लेकर के 30 साल की उम्र तक के स्टूडेंट जो है वो भर सकते हैं, जिसमें कि अब आप अगर एस सी एस टी से आते हैं तो आपको 5 साल की छूट मिलेगी, यानी आपका जो मिनिमम होगा 18 से लेकर के 35 साल तक। और अगर आप ओ बी सी से आते हैं तो 18 से लेकर के 33 साल तक इसमें आपका एज लिमिटेशन है। उसके बाद देखिए मेडिकल कंडीशन आपका क्या है, loco pilot बनने के लिए आप आ रहे हैं loco pilot के लिए तो आपका बिल्कुल शारीरिक रूप से बिल्कुल फिट रहिएगा। और इसके अलावा जो है आ, सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है आँख। आपके आँख में चश्मा नहीं होना चाहिए पहले से, और आपका आँख कलर विजन मतलब कि कलर विजन नहीं होना चाहिए आपका आँख में, और सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए आपका दोनों आँख। तो रेलवे के मेडिकल के बारे में एक अलग से स्पेशल video हम बनाएंगे, आप उसको देख लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेता हूँ, आपको उसका video का नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। इस video में फिलहाल हम सब कुछ के बारे में थोड़ा थोड़ा जानकारी आपको देंगे। तो मेडिकल कंडीशन आपको पूरी तरह से बिल्कुल फिट रहना चाहिए, छोटी मोटी अगर कोई दिक्कत है तो उससे कोई मतलब नहीं है, बस आपका आँख सही रहना चाहिए, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद मिनिमम qualification आपका कितना होना चाहिए, वो आपका टेंथ यानी कि मैट्रिक एग्जाम plus ITI, matric plus ITI. ITI नहीं तो डिप्लोमा भी चलेगा, डिप्लोमा नहीं है तो बीटेक या फिर बीई भी चलेगा। वो कुछ सेलेक्टेड उसका ट्रेड है उसी से रिलेटेड। तो आइए उसकी चर्चा हम लोग करते हैं आगे, और ये सब बिल्कुल क्लियर हो गई है। और, और आगे देखते हैं आगे क्या है, आईटीआई कैसे करे, कौन सा करे। आपको आईटीआई जो करना है वो किस तरह से करना है, पहले तो कब करना चाहिए। आईटीआई जो है सबसे पहला टॉपिक है कब करना चाहिए। तो आईटीआई आप कभी भी कर सकते हैं। आपका जब टेंथ कंप्लीट हो जाए, मैट्रिक एग्जाम कंप्लीट हो जाए, किसी भी आप स्टेट से हैं तो मैट्रिक के बाद आप आईटीआई कर सकते हैं। आप चाहे तो आईटीआई ट्वेल्व के बाद भी कर सकते हैं या फिर ग्रेजुएशन के बाद भी कर सकते हैं, लेकिन आपको मैट्रिक प्लस आईटीआई ज़रूरी है। अगर आप मैट्रिक के बाद आईटीआई कर लिए हैं, ट्वेल्व नहीं किए हैं, तो ट्वेल्व करना ज़रूरी है क्या? तो ट्वेल्व करना ज़रूरी नहीं है, वो आपकी मर्जी पे है। आप आईटीआई कर चुके हैं तो ट्वेल्व कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते, वो आपकी मर्जी है। बस रेलवे को क्या चाहिए, मैट्रिक प्लस आईटीआई। मैट्रिक के बदला में आप ट्वेल्व कर लीजिए, ग्रेजुएशन कर लीजिए, उससे उसको कोई मतलब नहीं, बस मैट्रिक प्लस आईटीआई। अगर आपके पास आईटीआई नहीं तो आप डिप्लोमा कर सकते हैं, ये सब है। उसके बाद है आईटीआई में देखिए एनसीवीटी एससीवीटी का बहुत सारे लोगों को लफड़ा रहता है। एनसीवीटी मतलब एससीवी, एससीवीटी जो है वो स्टेट गवर्नमेंट सर्टिफिकेट देती है और एनसीवीटी सर्टिफिकेट जो सेंट्रल से मिलती है। दोनों में से कोई भी एक कर लीजिएगा तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे अगर आप करने वाले हैं तो आप कॉलेज से डिमांड करिएगा कि हमको एनसीवीटी सर्टिफिकेट मिले, ना कि एससीवीटी। अगर आप आपके पास अगर एससीवीटी का है तो भी कोई दिक्कत नहीं, कुछ भी फर्क नहीं है, दोनों बिल्कुल सेम है। उसके बाद है क्या कि गवर्नमेंट से आईटीआई करना चाहिए या प्राइवेट से आईटीआई करना चाहिए, दोनों ही डिग्रियाँ बिल्कुल सेम होती है। तो आप गवर्नमेंट से भी कर सकते हैं और प्राइवेट से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। बस गवर्नमेंट से आईटीआई करने के लिए एक दिक्कत ये होती है कि आपको एक एंट्रेंस एग्जाम से गुजरना पड़ता है, या फिर बहुत सारे स्टेट में आपका मैट्रिकुलेशन का जो मार्किंग होती है आपके और हायर मार्किंग है तो आपको डायरेक्ट एडमिशन मिल जाती है। और बाद में की और सब स्टेट में जो होता है वो एंट्रेंस एग्जाम के द्वारा उसमें मिलता है एडमिशन। तो गवर्नमेंट आईटीआई में पैसा ज़्यादा खर्च नहीं होता है, लेकिन प्राइवेट से आप आईटीआई करें तो दो साल में आपको पचास से साठ हज़ार रुपये का खर्च आ जाती है। और ये कहाँ से करना चाहिए, तो आप अपने आपके आसपास नज़दीक में बहुत सारा कॉलेज होगा, सरकारी में भी प्राइवेट में भी। सरकारी के लिए साल में एक बार वैकेंसी निकलती है, उसका फॉर्म अप्लाई होता है और अभी शायद हो भी रही है। प्राइवेट का भी वही साल में एक बार मतलब कि फॉर्म आप डायरेक्टली कॉलेज में जाके बात करके आप कर सकते हैं। कोई दिक्कत आए तो आप हमें फ़ोन कर लीजिएगा। आपको इस video के लास्ट में आपको हमारा कॉन्टैक्ट नंबर दिया होगा। बेस्ट आईटीआई ट्रेड कौन सा है, लेकिन हम जान लेते हैं कि कौन सा आईटीआई का ट्रेड है जिससे आप loco pilot बन सकते हैं। अब देखिए, जो पॉपुलर आईटीआई का जो ट्रेड होता है वो होता है इलेक्ट्रीशियन और फीटर, सभी लोग यही जानते हैं। लेकिन इसके अलावा टोटल 16 ऐसे आईटीआई का ट्रेड है जिसको करने के बाद आप loco pilot बन सकते हैं। तो देखिए, आईटीआई के ट्रेड जिसको करने के बाद आप loco pilot बन सकते हैं, आईटीआई में सैकड़ों ट्रेड होते हैं, बहुत सारे ट्रेड होते हैं, लेकिन उसमें से सिर्फ और सिर्फ 16 ऐसे आईटीआई का ट्रेड है जो कि 2018 के वैकेंसी में मान्यता मिली थी इन लोगों को, तो वो हम आपको बताए थे। सबसे पहला जो है आर्मेचर एंड कॉइल वाइंडिंग, उसका फिर देखिए इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रीशियन जो है हम इसको नंबर वन मानते हैं, इलेक्ट्रीशियन है। और उसके बाद देखिए फीटर जो है ये नंबर टू है। उसके बाद देखिए इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, हीट इंजन है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, मशीनिस्ट है, मैकेनिक डीजल जिसको आप लोग डीजल मैकेनिक बोलते हैं, मैकेनिक मोटर व्हीकल, उसके बाद मिल राइट, उसके बाद देखिए maintenance mechanic, mechanic radio and TV, देखिए mechanic radio and TV और इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक, देखिए दो टाइप के हैं, दोनों में से कोई भी करेगा होगा। अगर दोनों दोनों का आपके पास ऑप्शन मिला तो आपको ये करना है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक। अब मैं जब जस्ट मैं आपको इसका उसके बाद फिर देखिए refrigeration and air conditioning mechanic, उसके बाद देखिए मोटर ट्रैक्टर मैकेनिक, उसके बाद टर्नर और वायरमैन। ये सब में से जितना भी आईटीआई का ट्रेड है सिर्फ और सिर्फ एकमात्र ऐसा है जो कि डी मैकेनिक डीजल यानी कि डीजल मैकेनिक है, जो कि है एक साल वाली। बाद बाकी ट्रेड है जो दो साल वाली। अगर आप टर्नर भी है, एक साल वाली भी टर्नर होती है, दो साल वाली भी होती है, आपको दो साल वाली आईटीआई का जो ट्रेड है वो करना है। एक साल वाली सिर्फ और सिर्फ मैकेनिक डीजल है, उससे आपको आईटीआई करनी है तभी loco pilot बन सकते हैं। और इसमें देखिए अगर हम सबकी रैंकिंग करें तो इलेक्ट्रीशियन नंबर टू है, नंबर और नंबर वन है, फीटर नंबर टू है, नंबर थ्री में इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, और उसके बाद नंबर फोर में आप वायरमैन ले सकते हैं, और ये सब। वैसे आप ये सोलह में से कोई भी कर लीजिएगा चलेगा बिल्कुल, ठीक है। कोई दिक्कत होगी तो आप हमें ज़रूर फ़ोन कर लीजिएगा।
उसका फिर आईटीआई के साथ क्या करना ज़रूरी है, स्टूडेंट लोगों के साथ बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है कि वो मैट्रिक कर लिया, आईटीआई कर लिया, फिर भी उसके पास कन्फ्यूजन रहती है कि प्लस टू कर, प्लस टू या फिर ट्वेल्व करना ज़रूरी है। नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है। पीसीएम से आपको ट्वेल्व करना ज़रूरी है, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। आप करना चाहे तो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसका देखिए डिप्लोमा करना जरूर, आईटीआई के बाद डिप्लोमा करना ज़रूरी है क्या? तो देखिए आईटीआई के बाद अगर आप डिप्लोमा कर लेते तो आपको जूनियर इंजीनियर का भी फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। वैसे करने में कोई दिक्कत नहीं है, आप ही को फ़ायदा होगा, लेकिन ज़रूरी नहीं कि जिसके पास डिप्लोमा होगा वही loco pilot बन सकता है। जिसके पास टेंथ प्लस आईटीआई होगा वो स्टूडेंट बिल्कुल loco pilot के लिए आ सकता है। तो डिप्लोमा ग्रेजुएशन करना ज़रूरी है, सब कोई ज़रूरी नहीं है। बस स्टूडेंट के मन में चलता है कि कर लें, मतलब जिसका होगा उसी का होगा, ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है। करना चाहे तो कर सकते हैं, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर अप्रेंटिस करना ज़रूरी है क्या? अप्रेंटिस जो है क्या है कि आपको एक साल का एक तरह का training प्रोग्राम है और इसको करने से ज़्यादा कुछ प्रॉफिट नहीं होता loco pilot एग्जाम में, ना ही इसके लिए सीट रिजर्व रहती है। तो अगर आप करना चाहें तो कर लीजिए, आपको प्राइवेट कंपनियों में आपके पास मौका रहेगा, आपके पास एक साल की डिग्री मतलब कि आपके पास एक साल का जो है ना उस एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट एक तरह की है, तो उससे आप मतलब कि जॉब मिल जाएगी। कोई कोई ग्रुप डी का पोस्ट होता है, इसमें थोड़ा सा इसके बारे में हम एक स्पेशल video बनाएंगे अप्रेंटिस से क्या फ़ायदा होता है, तब तक हम आगे बढ़ते हैं इस video में। देखिए loco pilot बनने की पूरी प्रक्रिया, फॉर्म निकलने से लेकर के training तक का पूरी प्रक्रिया आप यहाँ पे देखिए। सबसे पहले देखिए वैकेंसी निकलेगी, रेलवे का जो सबसे पहले वैकेंसी निकलती है, वैकेंसी कहाँ से मिलेगी आपको न्यूज़पेपर में पता चल जाएगी, या फिर एक एम्प्लॉयमेंट नोटिस करके आता है पेपर प्रत्येक सप्ताह आती है उसमें आपको पता चलेगी, या फिर वेबसाइट पे पता चलेगी, और या फिर कहीं भी निकलेगा तो आपको हमारे चैनल पर video मिल ही जाएगा, या फिर एवरी डे न्यू करके एक चैनल है जो कि रेलवे के न्यूज़ का एक एक पल पल का अपडेट आपको मिलेगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो वैकेंसी आएगी तो आपको पता चल जाएगी। तो सबसे पहले निकलती है वैकेंसी। वैकेंसी के बाद आपके पास अगर आप उसको फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। उसमें जो एग्जाम होती है, तीन एग्जाम से गुजरना पड़ता है आपको, C B T one, C B T two और सी बी टी थ्री। इसके बारे में इस video में आगे बता रहे हैं। उसको फिर तीसरा जो प्रोसेस का वेरिफिकेशन, यानी आप जो भी फॉर्म आप दीजिएगा सॉफ्ट कॉपी में जो फॉर्म भरते समय वो सब का आपको वेरिफिकेशन होगा और उस वेरिफिकेशन में आपको वो सब चीज़ प्रूफ करना पड़ेगा। बहुत सारे लोग, लोगों को लगता है कि वेरिफिकेशन मतलब क्या होता है, interview. तो interview ऐसा कुछ नहीं होता है, उसमें बस आपकी सर्टिफिकेट चेक की जाती है, वो एक दिन का प्रक्रिया हो जाती है। उसके बाद चौथा जो प्रक्रिया वो होती है मेडिकल प्रक्रिया। आपको एक या दो दिन का समय दे करके आपके पूरे बॉडी का मेडिकल होता है। वो मेडिकल कहाँ होता है, रेलवे का अपना सेंटर पर होता है, रेलवे के हॉस्पिटल में होता है, आपको खुद से नहीं करना है। उसके बाद ज्वाइनिंग लेटर आपको मिल जाती है। ज्वाइनिंग लेटर मिलने का मतलब होता है कि आपको बिल्कुल नौकरी मिल गई है।
अब आप training के लिए जा सकते हैं। loco pilot की training होती है छः महीना का, जो कि ज्वाइनिंग लेटर मिलने के जैसे ही training सेंटर स्टार्ट होगी आपको बुला लिया जाएगा। हो सकता है आपको छः महीना तक बैठना भी पड़ सकता है, लेकिन हो सकता है आपको तत्काल मिल जाए तो तत्काल भी आपको बुलाया जा सकता है। उसका फिर देखिए आगे का जो प्रक्रिया वो है कितने परीक्षा होंगे, इसका syllabus क्या होगा, पैटर्न क्या होगा, इसके लिए क्या करें, कौन सा कोर्स करें, कैसे तैयारी करें। तो सबसे पहले देखिए आपको तीन एग्जाम होता है, C B T one, C B T two और सी बी टी थ्री। तो देखिए सी बी टी वन है, सी बी टी टू है, सी बी टी वन है, सी बी टी टू का पार्ट ए होगा, सी बी टी टू का पार्ट बी होगा, उसके बाद सी बी टी थ्री जिसको आप लोग साइको टेस्ट कहते हैं वो होगा। इसमें देखिए सी बी टी वन में आपको पचहत्तर क्वेश्चन है, साठ मिनट यानी सिक्सटी मिनट का समय मिलेगा। इसमें आपको मैथ का बीस क्वेश्चन, रीजनिंग का बीस क्वेश्चन, साइंस का पच्चीस question, general awareness on current affairs का दस क्वेश्चन, पचहत्तर क्वेश्चन में से आप जितना मैक्सिमम नंबर ला सकते हैं उतना नंबर ला करके आपको पासिंग मिल जाएगी। उसका आप C B T one exam को पास करते हैं तो आपको फिर से फॉर्म भरवाता है। उसके बाद आपका C B T two exam लेता है। पार्ट ए एग्जाम और पार्ट बी एग्जाम दोनों बिल्कुल एक साथ होता है, ढाई घंटे का टेस्ट होता है जिसमें कि आपको दो पेपर मिलता है। पेपर वन पहले मिलता है जिसको पार्ट ए बोलते हैं, इसमें आपको एक सौ क्वेश्चन मिलता है, नब्बे मिनट का आपको समय मिलता है, जिसमें देखिए मैथ का पच्चीस क्वेश्चन, रीजनिंग का पच्चीस क्वेश्चन और बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग का चालीस क्वेश्चन और करंट अफेयर्स और जनरल अवेयरनेस का आपको दस क्वेश्चन मिलता है। आपको इसमें मैक्सिमम से मैक्सिमम नंबर लाइए और इस, इसको पास करिए। उस पर पार्ट बी में जो है वो मिलता है आपको ट्रेड टेस्ट। आप जो भी ट्रेड टेस्ट आप C B T one exam को पास करने के बाद C B T two exam के लिए जब आप फॉर्म भरने जाते हैं तो आपसे पूछा जाता है कि आप कौन से ट्रेड से आप एग्जाम देना चाहते हैं, तो उस ट्रेड कौन सा ट्रेड आपको सेलेक्ट करना चाहिए, इसके बारे में एक स्पेशल video हम बनाने वाले हैं, तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे उस video को देख लीजिएगा। तो ट्रेड टेस्ट आप जो भी ट्रेड लीजिएगा उसमें से आपको पचहत्तर क्वेश्चन पूछ लेगा, साठ मिनट का समय देगा, उसमें थर्टी फाइव परसेंट पैंतीस नंबर उसमें पासिंग आता है, पैंतीस प्रतिशत पासिंग आता है, पचहत्तर का पैंतीस परसेंट निकाल दिए साढ़े छब्बीस के आसपास आता है, उतना नंबर आपको लाना है कम से कम। ओके, उसका फिर सी बी टी थ्री यानी कि साइको टेस्ट होता है। सी बी टी टू एग्जाम के बाद फिर से आपको फॉर्म भरवाता है सी बी टी थ्री यानी साइको टेस्ट के लिए। साइको टेस्ट में आपको पांच टाइप का टेस्ट लेता है, जो कि है आपका मेमोरी टेस्ट, उसका table test, brick test, yes no, find six या फाइंड नाइन और ये सब। तो इसके बारे में एक डिटेल से video हम जस्ट अपलोड करने वाले हैं साइको टेस्ट के ऊपर, तो वो भी आप देख लीजिएगा। तो ये रहा आपका एग्जाम्स, और इस एग्जाम को पास करने के लिए आप लोग हमारा master notes लीजिए। हमने बहुत सारे स्टूडेंट को पास करवाया अपने master notes को दे करके, और video coaching के रूप में आपको smart video coaching लेना है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ, और टॉपिक खत्म हो गई क्या? ओके, तो चलिए ये सब रहा। उसके बाद फिर देखिए हमारा आपको एड्रेस में यहाँ पे दिख रहा है ABHISHEK coaching services Dalsingh Sarai Samastipur Bihar में है। और आपको हमें कॉल करना तो आप इस नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं, या फिर हमारा वेबसाइट है ओके जाना डॉट कॉम, आप इस वेबसाइट पे जाके हमारा master notes या फिर smart video coaching ले सकते हैं। हम अभिषेक, अभिषेक सर Engineer and loco pilot RRB Muzaffarpur. ये video आपको कैसा लगा? बिल्कुल शॉर्ट में फुल इन्फॉर्मेटिव video हम बनाए हैं loco pilot exam के बारे में। आपको कोई और जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कर दीजिए, और आपको हमसे व्हाट्सएप पे जुड़ना है तो आप हमें इस नंबर पे व्हाट्सएप करिए। आपके मन में कोई एक्स्ट्रा डाउट है तो भी हमें कॉन्टैक्ट करिए। Thank you so much.